हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे Excel के अंदर xlookup फॉर्मूले को यूज करने के बारे में कि कैसे हम Excel के अंदर xlookup फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ हम Excel में जो इसकी शॉर्ट कमांड होती है जिससे Excel में काम करना और भी आसान हो जाता है, हम उसको भी सीखते चलेंगे, जिससे हमारा Advanced Excel पे हाथ और भी धीरे धीरे क्लियर होता जाएगा। आपके सामने एक टेबल बनी हुई है, इस टेबल के अंदर कुछ नाम है, उनके आगे कुछ अमाउंट मैंने लिखे हुए हैं, यहाँ पे एंटर किए हुए हैं। अब सेम मैंने जो नाम यहाँ पे थे वो नाम मैंने यहाँ पे ले आया, बट यहाँ पे नाम अल्फाबेटिकली है, ठीक है। यहाँ पे नाम अल्फाबेटिकली नहीं है, यहाँ पे मैंने उनको अल्फाबेटिकली कर रखा है। अब इनके आगे इनका वैल्यू उठा के लाना है, तो इनकी एक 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 वैल्यू उठा के लाऊंगा तो उसमें मेरे को काफी टाइम लग जाएगा और हो सकता है उसमें मेरे गलती होने के चांस भी ज्यादा हो। तो यहाँ पे क्या होगा, xlookup फॉर्मूले का यूज होगा। xlookup formula जैसे मैं यहाँ पे लगाऊंगा तो इनके आगे की जो भी वैल्यू होगी वो उठ के यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। तो ये मेरा फॉर्मूला मात्र एक या दो सेकंड का होगा, लेकिन जो मेरा काम है वो फटाफट हो जाएगा, बजाय मैं एक एक को मैनुअल एंटर करूं, उससे बेटर है कि मैं xlookup formula यहाँ पे यूज करूं। तो सबसे पहले हम xlookup formula लगाएंगे, जैसे यहाँ पे इक्वल xlookup, xlookup लगा के मैंने इसको बोला कॉलम बी में जाना, सॉरी सबसे पहले इसको बताऊंगा कि ये नाम चेक करना, ये नाम इसे कहाँ पे देखना है, कॉलम बी के अंदर। कॉलम बी के बाद मैं लगाऊंगा कोमा, कोमा बी मतलब कोमा लगाने के बाद मैं इसको बोलूंगा कि अगर ये नाम यहाँ पे है तो उसके सामने वाला वैल्यू यानी कॉलम सी से वैल्यू उठा के ले आना। अब यहाँ पे एक कंडीशन इसको हम ये भी दे देंगे कि अगर इसको ये नाम यहाँ पे नहीं मिला तो उसको यहाँ पे क्या लेके आना है, ठीक है। तो मैं इसको बोलूंगा कि यहाँ पे अगर ये तुमको नाम नहीं मिले तो उसका वैल्यू की जगह पे तुम नॉट फाउंड लिख देना, जिससे मेरे को पता लग जाएगा कि यहाँ पे इस नाम का कोई भी व्यक्ति या कोई भी पर्सन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। अब मैं इसके आगे इसको जीरो वन ये मैंने इसको एंटर कर दिया। जैसे मैंने एंटर किया तो देखिए यहाँ पे मैं देखूंगा आकाश के आगे, यहाँ पे जैसे मैंने आकाश इसमें होगा, आकाश देखिए ये रहा आकाश, आकाश के आगे जो वैल्यू है वो 512 है, तो यहाँ पे 512 वैल्यू ऑटोमेटिकली आ गई। अब मैं यहाँ पे नीचे जाके और इसे यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। पेस्ट करने के दो तरीके हैं, तो आप कंट्रोल सी से कॉपी करके कंट्रोल वी से पेस्ट कर दें, या फिर सबसे अच्छा तरीका है कि आप पूरे मतलब पूरे सेल्स को सेलेक्ट करें और कंट्रोल डी प्रेस कर दें। कंट्रोल डी प्रेस करने से क्या होता है, ऊपर का जो भी उसका सेल होता है उसका फॉर्मूला, उसका फॉर्मेट सब कुछ ऐसे कैसे कॉपी पेस्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ये मैंने इसके अंदर लगा दिया। अब मैं यहाँ पे इसका टोटल चेक कर लेता हूँ कि मेरा जो मैंने फॉर्मूला लगाया वो सही मतलब सही लगा नहीं लगा। तो उसके लिए क्या है, मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, पूरे को सेलेक्ट करके मैं यहाँ पे ऑल्ट प्लस इक्वल से क्या होगा कि यहाँ पे इसका जो टोटल है वो टोटल ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। देखिए यहाँ पे टोटल लग गया है, ठीक है। अब मैं इसका चेक कर लेता हूँ कि ये सही है नहीं है। यहाँ पे मैंने इसको दिस माइनस दिस, इन दोनों को माइनस किया तो यहाँ पे देखिए वैल्यू जीरो हो गई है। इसका मतलब मेरा फॉर्मूला एग्जैक्ट सही काम किया है यहाँ पे, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप xlookup फॉर्मूले का अपने Excel के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने वर्क को और भी इजी कर मतलब बना सकते हैं, ठीक है। ये मैंने आपके सामने एक कंडीशन रखी, उस कंडीशन के हिसाब से मैंने आपको xlookup formula यूज करके दिखाया। आप अपने हिसाब से इस फॉर्मूले को यूज करें और आपको किसी भी तरह के कोई इशू आए, कोई प्रॉब्लम आए तो आप मेरे को बता सकते हैं। साथ ही साथ आप Excel के बारे में और Tally ERP-9 के बारे में, अदर कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है उसके बारे में आपको कोई भी नॉलेज चाहिए हो, किसी भी तरह का आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाके उसको आप टाइप करके मुझे जरूर बताएं, मैं आपको उसका सॉल्यूशन देने का पूरी पूरी कोशिश करूंगा। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं Excel के बारे में अब पूरा का पूरा कोर्स जो है इसका वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मैं अपनी वीडियो के थ्रू अवेलेबल करवाऊंगा। मेरे च-, मेरा जो चैनल है इसके ऊपर, तो आप वहां से देख के Advanced Excel के बारे में भी जान सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करें।